तरया सुजान स्थानीय थाना क्षेत्र के डूमरिया गांव से सटे बसे नट बिरादरी के एक घर में रात को सोते समय आग लग गई, जिसमें बकरियों सहित रखा सारा सामान जलकर खाक हो गया। पीड़ित तहसील से मिलने वाली राशि की राह तक रहे हैं। जानकारी के अनुसार डूमरिया गांव से ठीक दक्षिण रेलवे पटरी के किनारे सटे व बसे नटखट बिरादरी के वजीर कुरैशी के घर रात्रि करीब तीन बजे खाना खाने वाले घर में चूल्हे के सुलगते चिंगारी से आग लग गई, जिसमें बंधी दो बकरियां जल गई, जबकि एक झुलस गई। उसी घर में व्यवसाय के लिए सूटकेस में रखा दस हजार रुपये सहित सारा सामान जलकर खाक हो गया। कुरैशी ने उप जिलाधिकारी के संज्ञान प्रार्थना पत्र लिखकर घर के सदस्य अकबर, नसरुद्दीन, जहरुद्दीन, मेहरुद्दीन, आयशा अलग कमरे में सो रहे थे कि खाना बनाने वाले घर में सो रहे बच्चों में रबिया, सबिया, रमजान, समी आदि ने शोर मचाना शुरू कर दिया। शोर सुनकर हमने बाहर देखा तो घर बुरी तरह से धू धू कर जल रहा था। किसी तरह हमने बच्चों को बचा लिया, जबकि बकरियां सहित व्यवसाय के लिए रखा पैसा व सामान जलकर राख हो गया। आबादी से दूर होने की वजह से ग्रामीणों की सहायता भी नहीं मिल पाई। इस संबंध में उप जिलाधिकारी तमकुहीराज गुलाब चंद्र सिंह ने कहा कि लेखपाल को भेजकर मौका मुआयना किया जा रहा है और साथ ही सहायता प्रदान की जाएगी।
आपके घर में रात में आग लगी है, कैसे आग लगी, कितने का क्षति है आपके यहाँ?
हम लोग सोए हुए थे, हम लोग को मालूम नहीं था। तो अढ़ाई दो अढ़ाई बजे करीब में आग लगी है। जब उठे, जब आग के धधोर हुआ तो हमारा अब्बा जान ने बोला जे घर में आग लगा, जल्दी तुम लोग उठ के आग बुताओ। जब आग बुताने का खुशी निकालने गए, जब तक ले आग ज़्यादा तेज हो गई, हम खुशी निकाल नहीं पाए। आग के बुझाने के चक्कर में लगे, अपने देह भाग बचाने के चक्कर में लगे। छोटे छोटे बच्चे हैं, उन लोगों को निकाले उसमें से।
कितने का नुकसान हुआ है, क्या क्या जला है?
नुकसान तो हमारा तीन गो बक, दो गो खुशी जल गया, एक बकरी जल गया, कुछ पैसा दस हजार रुपया था। देह छोड़ छाड़ के देह बचाने के बिछौना पर हम लोग छोड़ छाड़ के भागे देह बचाने के लिए, जब तक ले सारे जल गए।
हमार पाँच हजार जर पुरानी आदमी बूढ़ अल्लाह एगो छोट बेटा
बर्तन वर्तन से खाने पकाने के लिए वो भी बर्तन जल गया। बर्तन मुँह टिकल से
एगो छोट बेटा मुर्गा बना के पैसा देले रहे, उहो जर गइल सिरानी धऽ
बर्तन मुँह न टिकल से।
भगवान।
संत कबीर नगर से विनोद कुमार भारद्वाज के साथ मिथिलेश कुमार धोरिया की खास रिपोर्ट।